गंड़क नदी के तंडव ने चंपारन तटवंध को ध्वस्त किया तो उसके बाद पुर्वी चंपारन के संग्रामपूर और भवानी पूर के कई गाउं प्रभावित हुए ही पर अब गंड़क का पानी नए इलाके में प्रवेश कर गया है और इसके साथ ही के सरिया के दरजोनों गाउं मोहले प्रभावित हुए इसके साथ ही साथ मोतिहारी को पटना से जोड़ने वाली SH-74 भी पानी के तेज बहाओ के कारण बाधित हो गया है सरकार बार को लेकर जनता के लिए कितनी फिक्रमंद है इस तस्वीर को देकर आप भखुवी समझ सकते हैं ट्रैक्टर तो खेती और किसान के काम आता है पर इस हाइवे पर इस बार की बिभीशका में यात्रेयों के लिए यात्रा का साधन बना हुआ है ट्रैक्टर लोग बाइक पर सवार होकर यहां तक आते हैं और फिर अपनी बाइक और साइकिल को ट्रैक्टर पर लाद कर आगे जाते हैं वहीं लोगों को इस डुवाव पानी को पार करना भी मुश्किल है जो लोग ट्रैक्टर से इस पानी को पार करते हैं उनसे ट्रैक्टर वाले पचास रुपए भारे के तौर पर वसूल करते हैं बार की इस तरास्दी के बीच भलही पिरितों के लिए सहता के नम पर सरकारी दावे किये जाते हैं पर इस्थिति इस इस इलाके की यह है कि कहीं भी सरकारी नाव उपलब्द नहीं है ऐसे में लोगों को मनवाने तौर पर पैसे दे कर सरक पार करना पर रहा है इन सब के बीच एक पिरित ने बताया कि वो काफी दूर से अपने पड़िवार और बच्चों के साथ बाइक से आ रहा था जब यहां पहुँचा तो देखा कि लोग ट्रैक्टर पर बाइक सवार करके पार कर रहा है इस तस्वीर को आप गौर से दिखिए कि ट्रैक्टर पर किस तरह से पहले बाइक को सवार किया जाता है फिर उसे उतारा भी जाता है पानी पार कराने के बाद लोग जब 50 रुपए देते हैं तो ट्रैक्टर सवार उनकी बाई को और उनको एक पट्री लगा कर ट्रैक्टर पर चड़ाता है और उसके बाद इन लोगों को लेकर इस सरक पर जो भीशन पानी लगा हुआ है बार का उसको पार कराया जाता है सबसे बड़ी बात है कि इस पूरे इलाके की इस्थिती को सरकार तक कई जन प्रतनिधियों ने भी बताया है अवगत कराया है लेकिन अब तक लोगों के लिए इस सरक पर जब पानी से पार करने वालों के लिए कोई सुधा मोहिया नहीं कराई गई है और अंत्रता यहां जो ट्रैक्टर वाले हैं वो लोगों से वसूली कर रहे हैं और उनको पानी पार कराते हैं कहां से? साहें गज़ से कैसे आ रहा है? बचिया सा कुछ पने जाने हैं मरजेंस की बाट कितना दूर से पैदल भी आ रहा है? तो क्लोमीटर से? वोगों सी दूर उपानी कर दो判कर है? जो वोगों कर दो होने कला।uck एंपितिन कर दो थे, जाना कहां? यहां नहीं है तो फिर प्राइबेट भारा देकर जा रहे हैं तो मतब किराया देके हम लोग भार के इसमेदा लगड़ा है शरकार के तरफ से कुछ नहीं है को सरकार के पीचार के तलस कोई स्मीदा नहीं है अए मतलब कोद अपना ही करना हा का बहुत परसानी हो रहे ही हम लोग आने जाने हम और ऐसा है कि दू ड़े लिज आनजेना पढ तर रहा है डेली पैसा लग जाना रहा है common — मैं कीछ्ले तीन चार दीनों से आ रहा है एक गाड़ी के लिड़ किल मुटर पड़ गया कोई 20 ओ देता है कोई 30 कुई 40 को देता है कोई पिरीे मेल जाते है अचहुटि अपने सहयोग हो से ईचह है अल्ग के तरफ से कुछ नहीं है कुछ नहीं है सरकार के तरफ से हँ है क हम कुछ अगर आप नहीं रहते तो लग कैसे है जाता है। आपको बताने कि इस बार की बिभीशका पर विपक्ष लगातार सरकार को घेर रही है। हलांकि बिपक्ष का भी दायतों बनता है कि इस बिपता के घरी में लोगों की समस्या को लेकर कोई नीदान तलाशे। मतिहारी से खुलासा के लिए अरविंद कुमार की रीपोर।